अच्छा, एक और तरीका होता है कि अगर हम इसे इस प्रकार से रिड्यूस करें कि इसका एक पाई बॉन्ड टूटे और एक पाई बॉन्ड रह जाए, इसका एक पाई बॉन्ड टूटे एक पाई बॉन्ड रह जाए, तो इसे कहेंगे पारिस रिडक्शन ऑफ एल्काइन। अब इसके डाइबल तो यहां काम नहीं करता क्योंकि डाइबल से H minus निकलता है और H minus जो होता है वो एल्काइन एल्कीन को रिड्यूस नहीं करता। Lithium aluminium hydride, sodium borohydride, metal hydride जो होते हैं वो एल्कीन एल्काइन को रिड्यूस नहीं करते। तो यहां पर रिडक्शन करने के कुछ तरीके हैं, आपको बताऊं। ये जो पैलेडियम लिया है ना, पैलेडियम की कैटालिटिक पावर को घटा दिया जाए। क्या कर दें हम, पैलेडियम की कैटालिटिक पावर को घटा दें, तो आप उसके लिए इसको कैटलिस्ट पॉइजन मिला देते हैं, पॉइजनिंग कर देते हैं। उससे H2 हम यहां पर लेते हैं P D B A S O four या N C A C O three, B S O four, B A S O four या C A C O three लिखा, चारकोल। पैलेडियम को एब्जॉर्ब कर दो इस पे, मतलब पैलेडियम की एक्टिव साइट को थोड़ा ब्लॉक कर दो और इसी में क्या मिला दो, इसे पॉइजनिंग कर दो, क्यूनोलिन, क्यूनोलिन और सल्फर या एन सल्फर, जानते हैं आप लोग। अच्छा, बार बार एग्जाम में सिर्फ या ये लिखा होगा P D B S O four लिखा आएगा या P D C S C O three लिखा आएगा हमेशा, ये बार बार poison by quinoline and sulphur. Poisoning जानते हैं, कैटलिस्ट आपने फिजिकल केमिस्ट्री में किसमें आपका सरफेस केमिस्ट्री पढ़ा है ना, वहां पर आप पढ़ेंगे, जो लास्ट टॉपिक पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो इसे कहते हैं, इसे इसे पैलेडियम की पावर थोड़ी घट जाती है। एक और काम कर सकते हैं यहाँ पर, एक और रिएक्शन है जिसका यूज किया जा सकता है, sodium liquid ammonia. Sodium liquid ammonia से रिएक्शन करा दें तो भी ये एक ही पाई बॉन्ड रिड्यूस होता है, एक पाई बॉन्ड रिड्यूस नहीं होता है। या इसके अलावा एक और काम कर सकते हैं हम लोग, इसके अलावा H2 को लें वन इक्विवेलेंट, स्ट्रिक्टली H2 हम कम मात्रा में ले या वन इक्विवेलेंट ले, समझ में आ गया। तो फिर दो पाई बॉन्ड के बजाय एक ही पाई बॉन्ड रिड्यूस होगा, okay, in the presence of जो कैटलिस्ट आपने लिखा। लेकिन इसमें थोड़ी प्रॉब्लम होती है। प्रॉब्लम क्या होती है कि कभी कभी जैसे 100 एल्कीन के मॉलिक्यूल है, अब H2 आपने मान लिया कम लिया, 100 ही लिया, तो ऐसा भी हो सकता है कि ऐसा थोड़ी ना कि H2 एक एक पर अटैक करेगा, ऐसा हो सकता है कि एक ही पर दो बार अटैक हो जाए, तो वहां पर एल्केन भी बन जाता है। तो इसीलिए लोग इसका प्रयोग बहुत कम करते हैं।
समझ में आ गया? तो इसके इसके द्वारा रिएक्शन करने पर इंप्योरिटी लेवल बढ़ता है, इसीलिए इसका प्रयोग जो होता है कम होता है, तो हम लोग लिखते नहीं, पर अगर कहीं पर वन इक्विवेलेंट लिखा हो तो उसे बनाया जा सकता है, परंतु ज्यादा अच्छा तरीका ये दोनों है, तो आप यही दोनों को लिखना है, ओके, यही दोनों को लिखना है। तो दो मेथड है एल्काइन का पारिस रिडक्शन करने का आपके सिलेबस में जो जानना है, है तो और सारे हैं, और भी हैं, निकिल बोराइट वगैरह का प्रयोग करके किया जाता है, पर वो बहुत ज्यादा आपको जानने की आवश्यकता जो एनसीईआरटी में है जितना उतना ही जानना। इसमें जो पहला वाला कैटलिस्ट है, ये इस कैटलिस्ट को कहते हैं हम लोग palladium absorb on barium sulphate and calcium charcoal या सी ए सी ओ थ्री और poison by quinoline and sulphur. समझ में आ गया? इसे कहते हैं Lindlar catalyst. ये बड़ा इंपॉर्टेंट कैटलिस्ट। और जो दूसरा होता है इसको कहते हैं ये सोडियम लिक्विड अमोनिया, इसे कहते हैं बर्च रिडक्शन या इसे बर्च कैटलिस्ट भी कहा जाता है। मतलब जब इसके द्वारा हम रिडक्शन करते हैं तो इस रिडक्शन का नाम क्या होता है बताओ? B I R C H birch. लिखा तो बिर्च जाता है, पढ़ा बर्च जाता है, बर्च रिडक्शन। अच्छा समय भी हो गया, ठीक है। Sodium liquid ammonia Birch reduction हो गया, बिर्च या बर्च रिडक्शन जो भी है। अब इसे अब चाहें तो कहां पढ़ सकते हैं? अब यहां पर क्या एल्डिहाइड कीटोन कुछ बन रहा है? यहां पर अल्कोहल एल्डिहाइड कीटोन कुछ बन रहा है क्या? ना एल्डिहाइड कीटोन रिएक्शन कर रहा है, ना अल्कोहल बन रहा है। तो ये अल्कोहल में नहीं, ये बल्कि हाइड्रोकार्बन चैप्टर का रिएक्शन किसका है बताओ? तो we are studying hydrocarbon simultaneously, और हाइड्रोकार्बन में हम फिर क्या करेंगे, एक दो दिन में खत्म कर लेंगे। तो हाइड्रोकार्बन में लास्ट में पढ़ेंगे, हाइड्रोकार्बन के सारे पार्ट यहां पर पढ़ेंगे। एक आख रिएक्शन अगर कुछ रह जाएगा तो उसे हम आखिरी दिन पढ़ लेंगे। आखिरी दिन मतलब हाइड्रोकार्बन के समय जब आपका सीक्वेंस आएगा, ठीक है। वैसे उसके काफी रिएक्शन आप पढ़ चुके हैं, जैसे हाइड्रोकार्बन में एल्कीन का रिएक्शन HX के साथ क्या होता है, Cl2 के साथ क्या होता है, HOCl के साथ क्या होता है, हाइड्रेशन कैसे करते हैं, OM, DM, HBO, HBr, ये सब आपने पढ़ लिया, ठीक है। साथ में रिडक्शन भी आपने पढ़ लिया है, ऑक्सीडेशन के साथ ऑक्सीडेशन पढ़ लेंगे तो हाइड्रोकार्बन के रिएक्शंस फिनिश हो जाएंगे। ओके, तो चलिए इसमें हम पढ़ेंगे सबसे पहले H2 PdBSO4। इसमें थोड़ी सी सावधानी आपको बता दूं, ये जो एल्कीन बनती है, एल्कीन के लेफ्ट कार्बन पर अगर यहां पर हाइड्रोजन नहीं कोई दूसरा ग्रुप होगा, CH3 हो, CH3 हो, कोई अलग ग्रुप हो, तो इसके दो रूप में पाए जाने की संभावना होती है। ये या तो सिस होगा या तो ट्रांस होगा।
क्योंकि ये डबल बॉन्ड sp2 हाइब्रिडाइजेशन स्टेट में है तो दोनों आर या तो सेम दिशा में आएंगे या तो दोनों आर अपोजिट। तो ये किस बात पे डिपेंड करता है? इन कैटलिस्ट पे। ये जो पहले वाला कैटलिस्ट है, Lindlar catalyst का प्रयोग जब करते हैं तो वहां पर हमें सिस एल्कीन का फॉर्मेशन होता है, और बर्च रिडक्शन जब हम करते हैं तो वहां पे हमें ट्रांस एल्कीन का फॉर्मेशन होता है। आगे अभी मैं रीजन दिखा दूंगा आपको, क्योंकि Lindlar catalyst है, कैटलिस्ट के सरफेस पर एल्काइन एब्जॉर्ब होगा, हाइड्रोजन एब्जॉर्ब होंगे, दोनों सेम साइड से चिपकेंगे। और, और बर्च रिडक्शन में जो हाइड्रोजन आते हैं वो विपरीत दिशा से आते हैं, तो उसमें अपोजिट चले जाते हैं। तो लिखिए यहां पर, during partial reduction of alkyne, during partial reduction of alkyne, during partial reduction of alkyne, क्या, आ, क्या लिखेंगे ये, during partial reduction of alkyne Lindlar catalyst converted alkyne to cis alkene, Lindlar catalyst converted alkyne to cis alkene while converted alkyne to cis alkene while sodium liquid ammonia converted alkyne to trans alkene, converted alkyne to trans alkene. अब जैसे मैं आपसे एक सवाल करूं, बताइए इसमें क्या बनाएंगे? ये सोडियम लिक्विड अमोनिया से यहां पर बनेगा ट्रांस और इसमें बनेगा सिस एल्कीन, और यहां पर ये पहले सोडियम लिक्विड अमोनिया ये बनाएगा ट्रांस साइक्लोऑक्टी और ये बनाएगा सिस। एल्काइन का बॉन्ड नहीं दिख रहा था, अब दिखने लगा।